हेलो दोस्तों, Mahanagar gas के बारे में वीडियो में बात करेंगे। अगर आप मार्केट कैप में देखेंगे 10,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, स्मॉल कैप कंपनी है और अगर आप Mumbai के आसपास के एरिया से बिलोंग करते हैं तो जरूर आपने अपने घर के आसपास में Mahanagar gas के जो पंप्स हैं उनको भी देखा होगा। तो थोड़ा बिजनेस को समझते हैं। तो देखिए, CNG और PNG के वो डिस्ट्रीब्यूटर है Mumbai और रायगढ़ के आसपास के एरिया के। CNG कार्स में यूज होता है, एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर फ्यूल है, एक अल्टरनेटिव है पेट्रोल और डीजल का। और PNG मतलब पाइप्ड नेचुरल गैस, जैसे हमारे घरों में सिलेंडर्स आते हैं, ठीक है, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी अभी स्टेट्स हैं जहां पर अभी पाइप नेचुरल गैस के द्वारा डायरेक्टली आपके घर में गैस आ जाती है। तो यहां पर उनका मेन बिजनेस है। कस्टमर बेस भी मजबूत है। अगर आप मार्च 2023 देखेंगे तो 9.2 लाख व्हीकल CNG के और PNG का भी जो कनेक्टिविटी है 20 लाख से ज़्यादा कस्टमर के जो डोमेस्टिक हाउस होल्ड है उनके घर में हुआ था और 6000 किलोमीटर से ऊपर की पाइपलाइन है, ठीक है। अब ओन कौन करता है उनको? गेल, वो उनका ओनर है और साथ साथ में गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र और फिर पब्लिक, फिर म्यूचुअल फंड्स, ये लोग फिर उनको ओन करते हैं। बट मेजोरिटी 30% से ऊपर गेल की ओनरशिप है। फोकस अभी गवर्नमेंट का ये है कि जितना हो सके क्लीन और ग्रीन जो फ्यूल्स हैं जैसे CNG, PNG, उसको फोकस किया जाए, तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉजिटिव बिजनेस के लिए हो सकता है। प्लस पेट्रोल और डीजल, उनका प्राइस हमेशा ज़्यादा है कंपेयर टू जो एलएनजी के जो प्राइस है या CNG के जो प्राइस है उसके कंपैरिजन में। तो ये सब कुछ पॉजिटिव यहां पर जब हम बिजनेस की बात कर रहे हैं तो हमको देखने को मिल रहा है। अब कैसा परफॉर्मेंस रहा है, तो देखिए परफॉर्मेंस में ऐसा नहीं है कि बिल्कुल, अ, 20-30% जैसा ग्रोथ है, नहीं, ये सिंपल उन्होंने जैसे लास्ट 5 इयर्स में जैसे कस्टमर का ग्रोथ आप देखेंगे एक सिंपल 8.58% CNG कस्टमर्स, मतलब जो CNG व्हीकल्स है उनका ग्रोथ हुआ है। और जो पाइप गैस के जो कस्टमर्स है वहां पर 9.66% का ग्रोथ हुआ है, मतलब लगभग 10% के आसपास में। आने वाले टाइम में यही देखना है कि ये जो ग्रोथ है और कैसे बढ़ रहा है या स्टीडी रह रहा है, तो उसके ऊपर बिजनेस का जो है परफॉर्मेंस हमको बाद में पता चलेगा। रेवेन्यू कैसा रहा है, ये पिछले कुछ सालों का रेवेन्यू है, तो रेवेन्यू उनका एक स्टीडी ही था फाइनेंशियल ईयर 18, 19, 20, 21, 22, लेकिन लास्ट ईयर में उनका रेवेन्यू इंक्रीज हुआ था और ये रेवेन्यू 6,299 करोड़ यहां पर हो गया था। ये देखिए, ये रेवेन्यू का यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में हम लोग जाते हैं, देखिए 6,299 करोड़, और उससे पहले जो रेवेन्यू था कम था। तो अभी यही देखना है क्वार्टर वन और क्वार्टर टू का जो रिजल्ट्स आए हैं, देखिए क्वार्टर वन क्वार्टर टू, तो जो रेवेन्यूज आए हैं 1500 करोड़ से ऊपर ही है, मतलब 3000 करोड़, आप देख सकते हैं 3000 करोड़ से ऊपर रेवेन्यू यहाँ पर आ चुके हैं। तो रेवेन्यू उनका इंक्रीज हुआ है जब हम बिजनेस की बात कर रहे हैं। लेकिन यही रेवेन्यूज, ठीक है, पिछले कुछ साल तो बिल्कुल कॉन्स्टेंट ही आसपास ही चल रहा था, बट प्रॉफिट भी बहुत ज्यादा नहीं है, रेवेन्यू बढ़ा है। देखिए लास्ट ईयर अगर आप देखेंगे, मतलब फाइनेंशियल 22 जब रेवेन्यू कम था 3560 करोड़ था, तो भी उनका प्रॉफिट आप देखिए यहां पर 597 करोड़ था। या रेवेन्यू बढ़ा है लेकिन ये प्रॉफिट्स बढ़े हैं बट उतना नहीं बढ़े, 790 करोड़। तो यहां पर एक चीज देखना है कि CNG, PNG गैस के, नेचुरल गैस के क्या प्राइसेस हैं, उस पर बिजनेस बहुत डिपेंड करता है, तो ये भी ध्यान में रखना है, ठीक है। और इसीलिए फिर किरीट पारेख साहब की रिपोर्ट आई थी और उसके बाद जो गैस के जो प्राइसेस है उस पर एक अपर लिमिट लगा दी गई थी। तो इसीलिए लास्ट ईयर भले ही रेवेन्यू बहुत हुआ था उनका, लेकिन वो प्रॉफिट्स में बहुत कन्वर्सेशन नहीं हुआ। और आप देख सकते हैं मार्जिन्स पहले 32, 35, 43% थे, लास्ट ईयर मार्जिन 19 परसेंट थे, मतलब कम हो गए थे। अगर ये रेवेन्यू इसी लेवल पर रहता तो फिर तो कंपनी का प्रॉफिट और कम हो सकता था। इनफैक्ट आप देखिए पिछले कितने सालों में मार्जिन देखिए 23, 24 ऐसा चल रहा है, लेकिन लास्ट ईयर ही सबसे कम मार्जिन था क्योंकि गैस के प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़ गए थे। तो उससे क्या हो रहा था, एक लेवल के ऊपर तो अब वो भी तो गैस के प्राइस नहीं बढ़ा सकते ना, पंप में हो या फिर हाउस होल्ड में हो, तो उन्होंने क्या किया, अपना मार्जिन को थोड़ा सेक्रीफाइस किया था, ठीक है। लेकिन ये साल वैसा सिचुएशन नहीं है। ये साल भी देखिए गैस के प्राइसेस, फिर अगेन ऑयल क्रूड के प्राइसेस भी बहुत इस साल हमको कम देखने को मिल रहे हैं। तो इस साल आप देखेंगे लास्ट ईयर के कंपेरिजन में मार्जिन बेटर रहेंगे। जैसे देखिए जून और सितंबर क्वार्टर में 34 30 परसेंट का मार्जिन है, और यही देखिए लास्ट ईयर 20 और 16 परसेंट का मार्जिन था। तो इस बार मार्जिन इंक्रीज हुए हैं। रेवेन्यू अगर ऐसा ही रहता है तो प्रॉफिट भी बढ़ सकते हैं। अब वैल्यूएशन में हम जाएंगे और वैल्यूएशन में जाएं उससे पहले दोस्तों आप हमारा जो Telegram ग्रुप है उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। 3600 से ज़्यादा की कम्युनिटी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक को दिया हुआ है, एक क्लिक से ही आप उस कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हम लोग बिजनेस एनालिसिस पर फोकस करते हैं, फिर dividend, passive income, personal finance related content को लेकर आते हैं दोस्तों। अब प्राइस टू अर्निंग को देख लेते हैं। प्राइस टू अर्निंग अभी कितना दिखा रहा है, 8.82, मतलब कंपनी लेट से वन रुपीज का प्रॉफिट कर रही है तो वैल्यूएशन उनको 8.8 टाइम्स का दिया है मार्केट ने। तो टेन ईयर का डेटा देखते हैं तो आप देखेंगे डी रेटिंग हुई है। अब इसका अगेन दो मतलब है, जैसे मैं हमेशा एनालिसिस में जब मैं फोकस करता हूं तो देखिए 15.9 है, फाइव ईयर का भी डेटा देख लेते हैं कितना था, 14.3 है, तो अभी 8.8। तो पहला थॉट प्रोसेस तो सिंपल यही है कि अपने हिस्टोरिकल लेवल से तो सस्ता में मिल रहा है, और यहां पर अगर आप देखेंगे इतना समझ में आ रहा है कि कंपनी प्रॉफिट कर रही है लेकिन उनका मार्केट कैप बढ़ नहीं रहा है, और मार्केट कैप बढ़ नहीं रहा है मतलब शेयर प्राइस भी बहुत बढ़ नहीं रहा है, इतना समझ में आ रहा है। तो पीई डी रेटिंग हुई है। दूसरा थॉट प्रोसेस ये भी हो सकता है कि भले ही सस्ता है कंपनी, सस्ते में मिल रही है, लेकिन जो ग्रोथ के जो चांसेस हैं वो उतना ज्यादा नहीं है जितना सोचा जा रहा था। ये हमको अब फ्यूचर ही बताएगा। 2023 ऑलमोस्ट अब खत्म होने आया है, 2025 26 को ही पता चलेगा कि ओके इनका क्या स्टीडी ग्रोथ है या फिर मार्केट अभी आ, उनको गलत तरीके से देख रही है। मतलब मार्केट अभी मतलब अभी मार्केट सोच रही है कि नो अभी बहुत ज़्यादा उनका ग्रोथ का गुंजाइश नहीं है, लेकिन अगर वो ग्रोथ कर रहे और अभी कर भी रही है तो फिर बिल्कुल यहाँ पर पॉजिटिव हो सकता है। और वैल्यूएशन अपने हिस्टोरिकल लेवल से कम में है। आर ओ सी स्ट्रॉन्ग है 26.8, आर ओ ई भी स्ट्रॉन्ग है 20.4, ये सब कुछ स्ट्रॉन्ग नतीजे नंबर्स हैं। फिर डेट टू इक्विटी 0.02 मतलब ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, और ट्रिपल ए की रेटिंग है, अगेन ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रेटिंग है। तो ये सब कुछ पॉजिटिव चीजें हैं। जैसा सोचा जा रहा है वैसा अगर ग्रोथ नहीं हुआ या ग्रोथ कम होता है कंपनी का Mahanagar Gas का, तो फिर क्या होगा, ठीक है। तो इसीलिए बिजनेस को भी और समझना जरूरी है। तो क्या रिस्क हो सकता है, जहां हमने देखा कुछ पॉजिटिव चीजें कि सस्ते मिल रहा है, लेकिन देखिए CNG PNG का जो है पेट्रोल डीजल के कंपैरिजन में तो एक अच्छा मतलब एक अच्छा उपाय है कस्टमर के लिए। लेकिन एक और चीज समझना है कि अगर कल से लेट से पेट्रोल के दाम कम हो जाते हैं तो फिर पेट्रोल और डीजल की जो कार्स हैं या फिर जो व्हीकल्स हैं उनका डिमांड फिर से बढ़ सकता है। तो ये थोड़ा सा प्राइस स्प्रेड पर बहुत कुछ जो है प्रोडक्ट डिपेंड करता है। अच्छा, फिर उनकी Mumbai और उसके आसपास के जो एरियाज थे वहां पर एक्सक्लूसिविटी थी, वो अब एक्सपायर हो चुकी है, तो नए प्लेयर आ सकते हैं। अगेन ये थ्योरेटिकल हम बोल सकते हैं कोई भी आ सकता है, लेकिन इतना आसान नहीं है किसी के लिए, लेकिन यस आ सकते हैं, ठीक है। अब लास्ट ईयर गैस प्राइस का इंपैक्ट पड़ा था, तो बिजनेस वोलेटाइल भी है थोड़ा बहुत कि गैस के प्राइसेस क्या रह रहे हैं, इंटरनेशनल में क्या रह रहे हैं। जैसे लास्ट ईयर जैसे हमने देखा कि वॉल्यूम्स और किस तरीके से लास्ट ईयर में हमने देखा कि मार्जिन किस तरीके से इंपैक्ट हुए थे। फिर नेक्स्ट है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की जो भी कस्टमर्स हैं सीधा पेट्रोल डीजल कार से वो फिर CNG में गए ही नहीं, सीधा इलेक्ट्रिक व्हीकल में चले गए, तो ये एक इंपैक्ट हो सकता है। अगेन नेक्स्ट है जोग्राफिकल एरियाज जो है, नए नए एरिया में वो जाए तो भी बिजनेस ग्रोथ की संभावना है, तो वो अगर डिले हो जाता है या नहीं होता है, तो ये सब कुछ रिस्क को भी ध्यान में रखना है दोस्तों, ठीक है। अब इतना तो बिल्कुल माना जा रहा है कि आने वाले टाइम में सब कोई जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल या CNG फिर पेट्रोल डीजल गाड़ियां सब सर्वाइव साथ साथ में करेंगे, बट यस इलेक्ट्रिक व्हीकल थोड़ा ज़्यादा ग्रोथ होगा, इतना हमको समझ में आ रहा है। तो एंड में उन्होंने वॉल्यूम का फाइव टू सिक्स परसेंट का गाइडेंस दिया, जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग गाइडेंस नहीं है। रिसेंटली उन्होंने यूनिसन इन्वायरो को एक्वायर किया हुआ था। और नेक्स्ट लास्ट में कि जो मार्जिन रिलेटेड अनसर्टेनिटी है अब वो कम हो गई है, क्योंकि किरीट पारेख साहब की जो रिपोर्ट आई है उसके बाद से ये एक इंपॉर्टेंट चेंज हमको देखने को मिला है जब हम बिजनेस की बात कर रहे हैं दोस्तों। तो एक इंटरेस्टिंग यहाँ पर बिजनेस है जहां पर वैल्यूएशन कम है लेकिन रिस्क भी अलग तरीके से हमको देखने को मिल रहे हैं जब हम Mahanagar gas की बात कर रहे हैं दोस्तों। Thank you, धन्यवाद आपके टाइम के लिए। Thank you दोस्तों।